Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे प्राथमिक शिक्षा अधिगम स्तर मूल्यांकन परीक्षा 2022 से रिलेटेड विषय हिंदी का कक्षा पाँच के लिए पेपर। तो यहाँ हम पूरे पेपर को देखने जा रहे हैं, विद सॉल्यूशन विद आंसर्स देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं बिना देरी के क्वेश्चन को। क्वेश्चन फर्स्ट है, सही उत्तर का क्रमाक्षर कोष्टक में लिखिए। तो यहाँ क्वेश्चन पूछे गए हैं आपको ऑब्जेक्टिव टाइप, जिसमें से आपको चार ऑप्शन में से चूज करना है, करेक्ट ऑप्शन को लिख देना है ब्रैकेट में। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, सौगात का अर्थ होता है ऑप्शन सोगरा, सागर, उपहार, सौगंध। तो ऑप्शंस में से करेक्ट हो जाएगा सौगात, यानी किसी को उपहार देना, किसी को सौगात देना यानी किसी को उपहार देना। तो ऑप्शन सही लिख देंगे यहाँ पर, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सेकंड है, एक वर्ष में महीनों की संख्या। तो एक वर्ष में महीनों की संख्या होती है जनवरी से लेकर दिसंबर तक बारह महीने, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन सही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, क्रोध शब्द का अर्थ है, तो क्रोध का अर्थ होता है गुस्सा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, महात्मा जी के लिए दोनों भाई क्या लाए, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन से भोजन। पंद्रह अगस्त है, तो पंद्रह अगस्त कब आती है? स्वतंत्रता दिवस, ठीक है, तो पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस बोलते हैं। तो यहाँ ऑप्शन से करेक्ट हो जाएगा। प्रजापति किसको कहा गया है? प्रजापति कहा गया है ब्रह्मा को, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। स्वच्छ शब्द का अर्थ है, स्वच्छ शब्द का अर्थ हो जाएगा ऑप्शन से साफ। एट्थ क्वेश्चन है, जमींदार ने बालक को बुलाकर कहा, तो क्या कहा? ऑप्शन दे स्वप्न की बात बताने को। सत्य बोलना एक प्रकार की तपस्या है, तो ऑप्शन हो जाएगा अखंड। उत्तम व्यक्ति के गुण हैं, यहाँ ऑप्शन आपको दे रखा है आदर करना, मधुर बोलना, विनम्र रहना। तो उत्तम व्यक्ति के तीनों ही गुण होते हैं, यहाँ आंसर हो जाएगा ऑप्शन दे करेक्ट, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, स्वामी विवेकानंद ने ख्याति अर्जित की, यहाँ ऑप्शंस हैं, आपको करेक्ट ऑप्शन क्लिक करना है, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन से शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन में। नेक्स्ट है, दुर्ग के प्रथम द्वार का नाम है, तो दुर्ग के प्रथम द्वार का नाम हो जाएगा ऑप्शन ए गणेशपोल। नेक्स्ट हो जाएगा शक्ति स्थल स्थित है, तो कहाँ स्थित है? पोखरण में, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, उदय सिंह की देखभाल कौन करती थी? उदय सिंह की देखभाल कौन करती थी? पन्ना धाय, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, वयस्क मताधिकार की न्यूनतम आयु, तो यहाँ हमारे इंडिया में वयस्क मताधिकार की न्यूनतम आयु है अठारह वर्ष, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है, नीचे दिए गए शब्दों में उचित शब्द ढूंढकर लिखिए। आपको कुछ शब्द रखे हैं जिनको आपको रिक्त स्थान में फिल करना है। हम भारत के भरत खेलते, यहाँ हो जाएगा शेरों की संतान से। तो आपने देखा ही है भारत के भरत जो चैप्टर है हमारा, बहुत ही अच्छा चैप्टर है, यहाँ क्या आ जाएगा शेरों, ठीक है। अगर आपने चैप्टर्स रीड नहीं किए हैं अपनी कक्षा से रिलेट, तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के सभी चैप्टर्स को देख सकते हैं। वहाँ पर हमने विद डिटेल पूरे चैप्टर को समझाया हुआ है, विद डिटेल सारे क्वेश्चन आंसर स्टार्टिंग से लेकर एंड तक, कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं किया है, सभी क्वेश्चन के आंसर आपको हमारे वीडियोज़ में मिल जाएंगे। तो आप हमारे वीडियो से चेकआउट कर सकते हैं जो भी अगर पढ़ना चाहे अपने चैप्टर्स को।
नेक्स्ट सेकंड है, मन भावन रिक्त स्थान आते ही हरियाली छा जाती है, तो यहाँ हो जाएगा मन भावन सावन आते ही हरियाली छा जाती है। थर्ड ऑप्शन है, थर्ड क्वेश्चन है, भोजन के बाद बताऊंगा कि कौन बुद्धि में रिक्त स्थान है, तो यहाँ क्या हो जाएगा? श्रेष्ठ, कौन बुद्धि में श्रेष्ठ है। हंसो और हंसाओ, हंसो सॉरी हंसो और हंसाओ क्या है? अच्छा स्वास्थ्य पाओ। ठीक है, हंसने से अच्छा स्वास्थ्य रहता है, तो इसलिए हंसना रहना चाहिए, हंसते रहना चाहिए और हंसाते रहना चाहिए। उसने अपना क्या चालू रखा, तो यहाँ लिखेंगे अध्ययन, उसने अपना अध्ययन चालू रखा। सदाचारी बनने के लिए विनम्र होना आवश्यक है। बचपन में ही इनके माता-पिता का देहांत हो गया था। जैसलमेर को स्वर्ण नगरी भी कहा जाता है। थर्ड क्वेश्चन है, सही वाक्य के सामने सही, गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। तो आपको सेंटेंस देखने हैं कि कौन से गलत है और कौन से सही है। हमें हमारे देश भारत पर गर्व है, तो ये सही है। दोनों भाई हंसी मजाक कर रहे थे, ये भी सही है। 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, जी नहीं, 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस नहीं, गणतंत्र दिवस मनाते हैं। स्वतंत्रता दिवस मनता है 15 अगस्त को, तो ये गलत है, तो यहाँ गलत चिन्ह लगा देंगे। देवता ने भोजन शांतिपूर्वक मिलकर किया, तो ये सही है। जहाँ स्वच्छता होती है वहाँ बीमारियाँ होती हैं, जी नहीं, जहाँ स्वच्छता होती है वहाँ पर बीमारियाँ कभी नहीं आती हैं, जहाँ गंदगी रहती है वहाँ बीमारियाँ आती हैं। पन्ना धाय ने उदय सिंह की जान बचाई, तो ये भी सही है। 18 वर्ष से कम आयु वाले मतदान दे सकते हैं, तो नहीं, 18 वर्ष से ज़्यादा वाले क्या कर सकते हैं, मत दे सकते हैं। ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन है, स्तंभ ए को स्तंभ बे से मिलान कीजिए। स्तंभ ए को ए बे से मिलान करना है। सदाचार दुराचार, ईमानदार बेईमान, सम्मान अपमान, निर्भय भयभीत, अनुकूल प्रतिकूल, स्वच्छ मलिन, स्वतंत्रता परतंत्रता, राजा रंग, स्वस्थ अस्वस्थ, निर्णय अनिर्णय। ठीक है। नेक्स्ट है खंड ब, जहाँ पर क्वेश्चन फिफ्थ है, कोष्टक में लिखे शब्दों का चयन कर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो आपको कोष्टक में लिखे शब्द देखने हैं, रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। फर्स्ट है, लड़के को क्या आ गया, क्रोध आ गया, लड़के को क्रोध आ गया। सेकंड है, लोकतंत्र की झांकी लेकर क्या आती है, छब्बीस जनवरी, लोकतंत्र की झांकी लेकर छब्बीस जनवरी आती है। हमें सड़क पर चलते समय किस दिशा में चलना चाहिए, बाईं ओर। दो पहिया वाहन चलाते समय हेलमेट लगाना आवश्यक है। दो पहिया वाहन चलाते समय हेलमेट लगाना आवश्यक है। मनुष्य सामाजिक प्राणी है। मार्गेट को शिक्षण का कार्य अच्छा लगता है। संज्ञा के बदले काम आने वाले शब्द को सर्वनाम कहते हैं। जनता द्वारा चुनी गई सरकार को लोकतांत्रिक सरकार कहते हैं। ठीक है।
नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स है, सत्य असत्य लिखिए। तो सत्य असत्य कथन लिखना है आपको। फर्स्ट है, हमें सड़क पर बिना देखे चलना चाहिए, असत्य है, बिना देखे नहीं देख कर चलना चाहिए। हमें कचरा पात्र में कचरा डालना चाहिए, तो ये सत्य है। हमें मेहनत करनी चाहिए, सत्य है। राखी बहन भाई का त्यौहार है, ये भी सत्य है। प्रजापति विष्णु भगवान को कहते हैं, जी नहीं, ब्रह्मा को कहते हैं। स्वस्थ तन से जीवन सुखमय होता है, तो ये भी सही है। पड़ोसी राजा ने एक घोड़ी को भेजा, तो ये भी इसका आंसर जो है वो मिल नहीं रहा था, तो ये थोड़ा सा डाउटफुल है कि असत्य है या असत्य है, सत्य है। मतदान सूची में नाम दर्ज बूथ के लेवल अधिकारी द्वारा किया जाता है, तो ये सत्य है, ठीक है। सेवेंथ है, स्तंभ ए को स्तंभ बी से मिलान कीजिए। पर्यायवाची दे रखे हैं, रात का हो जाएगा यहाँ पर रजनी, पेड़ का तरु, वन जंगल, सूर्य भास्कर। वचन में हो जाएगा किताब किताबें, बकरी बकरियां, लड़के लड़का, पैसे पैसा। नेक्स्ट है अति लघुत्तरात्मक प्रश्न। ला उपसर्ग लगाकर दो शब्द बनाने हैं, लापरवाह, लाजवाब। नाइन्थ क्वेश्चन है, नमन व शहीद शब्दों का यूज करते हुए दो वाक्य बनाएं। तो नमन के लिए देखेंगे जैसे स्वतंत्रता के लिए बलिदान देने वालों को लोग लोग बलिदान देने वाले लोगों को शत शत नमन है। दिल्ली में वीर शहीदों की याद में स्मारक बना हुआ है। सड़क पर चलते समय कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए, तो ये हर ही क्लास में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता जा रहा है, क्योंकि सड़क से रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन हर एग्जाम में देखने को मिल ही रहा है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे सड़क पर चलते समय मोबाइल पर बात नहीं करनी चाहिए, सड़क पर चलते समय बाईं ओर चलना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट इलेवेंथ है, लाल पीला होना मुहावरे का अर्थ में प्रयोग, मुहावरे का वाक्य में प्रयोग कीजिए। लाल पीला यानी गुस्सा होना, ठीक है। मोहन के खिलौना तोड़ने पर श्याम लाल पीला हो गया, मतलब गुस्सा आ गया उसे। ट्वेल्व है, प्रजापति ने श्रेष्ठ किसको बताया? प्रजापति ने श्रेष्ठ देवताओं को बताया। तेरहवां प्रश्न है, सदाचारी व्यक्ति में पाए जाने वाले दो गुणों को लिखिए, तो यहाँ लिखेंगे विनम्र होना चाहिए, सत्य बोलना। फोर्टीन है, पन्नाधाय के पुत्र का क्या नाम था? तो लिखेंगे चंदन। फिफ्टीन है, निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण शब्द छाटिए। राम बहुत प्यारा लड़का है, यहाँ पर विशेषण है प्यारा, लड़की की विशेषता है कि वह बहुत प्यारा है। जो संज्ञा शब्दों की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। शीला एक सहनशील बालिका है, तो कैसी बालिका है? सहनशील, कैसी का अर्थ सर आ रहा है, तो यहाँ हो जाएगा सहनशील, जो आपका विशेषण हो जाएगा। इस तरह से कंप्लीट होता है आपके सभी क्वेश्चन आंसर्स इस पेपर के। उम्मीद है आपको पूरा पेपर समझ आया होगा और आप इसे अच्छे से करेंगे ताकि आप अपने एग्जाम में पूर्ण में से पूर्ण अंक हासिल करें। और अगर हमारे चैनल के थ्रू आपको थोड़ी भी अगर हेल्प लगती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि हमें मोटिवेशन मिले नई नई वीडियोस बनाते रहने की। तो हम फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।